उधारन छे बहुपद एक जेड बराबर दो जेड की घात दो रिण पांच धन ग्यारा जेड रिण जेड की घात तीन में से बहुपद एक जेड बराबर तीन जेड रिण पांच जेड की घात दो धन साथ धन तीन जेड की घात तीन को घटाईए बहुपद एक जेड बराबर दो जेड का घात दो रिण पांच धन ग्यारा जेड रिण जेड का घात तीन को हम अक्षर संख्याओं की घातों के घटते क्रम में लिखेंगे यहाँ पर हम सरप्रतम रिण जेड का घात तीन धन दो जेड का घात दो धन ग्यारा जेड रिण पांच के रूप में लिखेंगे अब हमारा दूसरा बहुपत एस एस जेड बराबर तीन जेड रिण पांच जेड का वर्ग धन साथ धन तीन जेड का घात तीन इसे भी हम इस बहुपत को भी हम घातों के घर्टे क्रम में लिखेंगे तो सरप्रथम तीन जेड का घात तीन रिण पांच जेड का घात दो धन तीन जेड धन साथ होंगा अब हम एक्स जेड रिण एस जेड को भुपत को घटाएंगे तो हमारा एक्स जेड भुपत है रिण जेड का घात तीन धन दो जेड का घात दो धन ग्यारा जेड रिण पांच इसमें दूसरा भुपत तीन जेड का घात तीन रिण पांच जेड का घात दो धन तीन जेड धन साथ को हम घटाएंगे घटाने के लिए दूसरे भुपत में हम इनके गुडांकों के चिन को बदलेंगे तो यहाँ धन तीन रिण तीन रिण पांच धन पांच धन तीन रिण तीन और धन साथ रिण साथ होगा इसके पस्चात हम इनके गुडांक जेड का घात तीन का गुडांक रिण एक रिण तीन को कोश्टक में लिखेंगे एवं जेड का घात तीन यहाँ हमारा उभैनिस्ट चरांग है धन अब इनके गुडांक दो धन पांच और उभैनिस्ट चरांग जेड का घात दो जो की कोश्टक के बाहर रहेंगा धन इनके गुडांग ग्यारा रिण तीन को हम कोश्टक के अंदर लिखेंगे और चरांग जेड जो है उभैनिस्ट निकलेंगा धन अब हमारा इस्तिरांग रिण पांच रिण साथ को हम कोश्टक के अंदर लिखेंगे बराबर रिन एक रिन तीन बराबर रिन चार जेट का घात तीन धन दो धन पाँच बराबर साथ जेट का घात दो धन ग्यारा रिन तीन बराबर आट जेड धन रिन पाँच रिन साथ बराबर रिन पारा होगा बराबर रिन चार जेट का घात तीन धन साथ जेट का घात दो धन आठ जेट धन गुडित रिन रिन बारा होगा इस तरह से हम इसे हल करेंगी